नमस्कार आदाब, मैं हूँ Irfan. आज के इस स्पेशल पॉडकास्ट में आपके लिए लेकर आया हूँ Ashok Pande की लिखी टिप्पणी, जो कि रॉबर्ट पर्सिग की किताब Zen and art of motorcycle maintenance के बारे में है। पहाड़ पर चढ़ने को लेकर रॉबर्ट पर्सिग की किताब Zen and the art of motorcycle maintenance में एक शानदार बात कही गई है। पहाड़ पर चढ़ते वक्त आपका कम से कम श्रम लगना चाहिए। उसे फ़तेह करने जैसी कोई इच्छा भी आपके भीतर नहीं होनी चाहिए। आपके अपने स्वभाव की वास्तविकता को तय करना चाहिए कि आप किस रफ्तार से चढ़ेंगे। ऐसा करते हुए अगर आप बेचैन हो जाते हैं तो रफ्तार बढ़ा दें, हांफने लगें तो धीमे हो जाएँ। पहाड़ पर चढ़ना बेचैनी और थकान के बीच संतुलन कायम करना होता है। जब आप बहुत आगे के बारे में न सोच रहे हों, आपका हर कदम न केवल एक गंतव्य हो जाता है, वो अपने आप में एक अद्वितीय घटना भी बनता है। आप अपने आसपास के माहौल का जायजा लेना शुरू करते हैं। जमीन पर गिरे इस सूखे पत्ते के किनारे दांतेदार हैं, सामने इस जगह पर चट्टानें ढीली हैं, इस स्थान से बर्फ कम नजर आती है। ये वो चीजें हैं जिन पर आपको वैसे भी गौर करना चाहिए। सिर्फ भविष्य के किसी लक्ष्य के लिए जीना एक खोखली बात है। असल जीवन पहाड़ की बगलों में होता है, चोटी में नहीं। चीजें वहीं उगती हैं, लेकिन अगर चोटी न हो तो पहाड़ की बगलें भी नहीं होंगी। चोटी से ही उसकी बगलों को परिभाषित किया जा सकता है। हम इसी तरह चढ़ना सीख सकते हैं, एक बार में एक कदम, कोई हड़बड़ी नहीं। रॉबर्ट पर्सिग की इस आत्मकथात्मक किताब का नायक दो तरह के जीवन मूल्यों से उपजने वाले संघर्ष का समाधान ढूँढने निकला है। एक तरफ शास्त्रीय मूल्य हैं जो मोटरसाइकिल जैसी मशीनों का निर्माण करते हैं, दूसरी तरफ रूमानी मूल्य हैं जिनकी मदद से आप गाँव से गुजर रही किसी सड़क की खूबसूरती का अनुभव करते हैं। स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक की पढ़ाई में बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले रॉबर्ट पर्सिग ने दर्शन शास्त्र में डिग्री हासिल की, तकनीकी लेखक और अंग्रेजी अध्यापक के रूप में काम किया, लेकिन 1960 के दशक के शुरुआती वर्षों में उन्हें मानसिक बीमारी से गुजरना पड़ा, जिसकी वजह से उनका लंबा समय अस्पतालों और पागलखानों में बीता। अस्पताल के इन अनुभवों ने उनके जीवन दर्शन को उलझा कर रख दिया, जिसे राह पर लाने के लिए उन्होंने 1968 में 11 साल के अपने बड़े बेटे क्रिस्टोफर के साथ 17 दिन की एक मोटरसाइकिल यात्रा की। पर्सिग तब 40 के हो चुके थे। यही यात्रा Zen and the art of motorcycle maintenance की बुनियाद बनी। यात्रा के शुरुआती 9 दिन में पिता पुत्र के साथ उनके नज़दीकी परिचित जॉन और सिल्विया भी रहते हैं। यात्रा के दौरान उनके तमाम विषयों पर वार्तालाप चलते रहते हैं। इन वार्तालापों में प्राचीन रोमन, ग्रीक, जापानी और अन्य दार्शनिक सिद्धांतों को कसौटी पर घिसा जाता है। पर्सिग ये सारी जद्दोजहद जीवन को समझने के लिए भी कर रहे हैं और अपने बीते समय को स्वीकार करने के लिए भी।
Zen and the art of motorcycle maintenance के सिद्धांत को एक वाक्य में यूँ कहा जा सकता है, अगर कोई काम किए जाने लायक है तो वो बेहतर तरीके से किए जाने लायक भी होता है। तुर्की के कवि नाजिम हिकमत की तरह रॉबर्ट पर्सिग भी बार बार इस बात को दोहराते चलते हैं कि आपको हर दिन को ऐसे जीना चाहिए जैसे आप अनंत काल तक जिए चले जाएँगे, लेकिन उस जीने में ये एहसास भी शामिल होना चाहिए कि हर दिन आपका आखिरी दिन है। ये बात एक ही समय में आपको उम्मीद से भरती है और यातना से भी। भाषा और दर्शन के विविध स्तरों पर समानांतर चलने वाले इस उपन्यास का नैरेटिव अलग अलग तरीकों से जीवन दर्शन, विज्ञान के इतिहास, प्रकृति, साहस और मशीनों जैसे विषयों को छूता चलता है। आप एक चीज़ की उपस्थिति को समझना शुरू करते हैं, दूसरी चीज़ सामने आती जाती है जिसे समझा जाना उतना ही महत्वपूर्ण है। फिर तीसरी, फिर चौथी, ये क्रम चलता ही रहता है और किताब के समाप्त होने पर आप एक बेहतर मनुष्य होकर निकलते हैं, जिसके प्रश्नों और विचारों में स्पष्टता की मुलायम रोशनी है। रॉबर्ट पर्सिग की इस किताब को छपने से पहले 121 प्रकाशकों ने अस्वीकार किया। Zen and the art of motorcycle maintenance से पर्सिग को किसी तरह का लाभ कमाने की उम्मीद नहीं थी। ये अलग बात है कि उसका अनुवाद 27 भाषाओं में हुआ और अकेले अंग्रेजी में उसकी 50 लाख से ज़्यादा प्रतियां बिकी। अपने यहाँ फुटपाथ पर किताब बेचने वाले हर दुकानदार के पास इसकी कम से कम एक पायरेटेड कॉपी तो होती ही है। शानदार किताब है, पढ़ी जानी चाहिए।